इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग रिव्यू करने वाले हैं HDFC के स्काई ऐप का। जी हाँ, इसके हम लोग ब्रोकरेज चार्जेस की बात करेंगे। तो देखिए HDFC जो सिक्योरिटीज़ है उसने अपनी वेबसाइट को जो अपग्रेड किया है, प्लस एक डेडिकेट HDFC sky के नाम से इन्होंने यहाँ पे वेबसाइट वगैरह भी जो लॉन्च की है और साथ में यहाँ पे ऐप भी बेसिकली लॉन्च की है। तो देखिए जो लोग भी यहाँ पे जो है आ, ये कहते हैं कि यार बैंक काफ़ी ज़्यादा सिक्योर होते हैं जहाँ पे आपको अपने शेयर्स या फिर अपनी सिक्योरिटीज़ वगैरह रखनी चाहिए, तो क्या आपको HDFC sky के साथ में डीमैट अकाउंट खुलवाना चाहिए, उसके ब्रोकरेज के चार्जेस यार कितने हैं, क्या है, और यहाँ पे ऐप का डेमो कैसा रहेगा, इंटरफेस कैसा रहेगा। तो गाइस ये सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर, तो पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। तो देखिएगा इस पहले बात कर लेते हैं प्राइसिंग की। तो अकाउंट ओपनिंग फीस की बात करूँ तो जीरो चार्जेस है, कोई भी अकाउंट ओपनिंग फीस आपसे नहीं ले रहा है, जबकि जो नॉन डिस्काउंटेड ब्रोकर होते हैं वो हमेशा आपसे अकाउंट ओपनिंग फीस लेते हैं। इसके अलावा एएमसी फीस की बात करूँ तो फर्स्ट ईयर के लिए एकदम फ्री ऑफ the cost है, कोई भी चार्जेस नहीं है। उसके बाद से बीस रुपये पर मंथ का चार्ज है, यानी कि दो सौ चालीस रुपये प्लस जीएसटी यहाँ पे आपका एएमसी फीस हो गया, जो कि अगर मैं चलो कंपेयर भी कर लेता हूँ ज़ीरोधा वगैरह के साथ में तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पे कम चार्जेस है। अगर मैं बात करूँ इक्विटी डिलीवरीज की, तो देखिए यहाँ पे डिलीवरी के ऊपर आपके बीस रुपए या फिर पॉइंट वन जीरो परसेंट दोनों में से जो भी कम होगा वो यहाँ पे आपका चार्ज लगने वाला है। साथ में जो इंट्राडे है उसके ऊपर भी सेम रूल एप्लीकेबल है, बीस रुपए या फिर पॉइंट टेन परसेंट जो भी दोनों के अंदर लोअर होगा। देखिएगा इस ये नॉर्मली जो पॉइंट टेन परसेंट है, अगर मैं डिस्काउंटेड ब्रोकर वगैरह जैसे कि जीरोधा की बात करूँ तो ये पॉइंट जीरो थ्री के आसपास रहता है, लेकिन ये पॉइंट टेन है तो एज कंपेयर टू जीरोधा और जितने भी लीडिंग डिस्काउंटेड ब्रोकर है, इक्विटी डिलीवरी या तो वो फ्री ऑफ the cost कर देते हैं, अगर करते नहीं हैं तो उस केस में जो रेशियो रहता है वो पॉइंट जीरो थ्री परसेंट का रहता है, लेकिन ये पॉइंट टेन परसेंट है तो थोड़ा सा यहाँ पे हल्का सा ज्यादा है। इसके बाद में गाइस अगर मैं ट्रेडर्स की बात करूँ जो फ्यूचर एंड ऑप्शन के अंदर यहाँ पे डील करते हैं, तो फ्यूचर के अंदर ट्वेंटी रुपीज और वही point ten percent which is the lower, और ऑप्शन के अंदर सीधा फ्लैट जो है ट्वेंटी रुपीज पर ऑर्डर का यहाँ पे इन्होंने जो है प्राइसिंग दे रखा है। और यही सेम चीज जो हम लोग लीडिंग डिस्काउंटेड ब्रोकर के अंदर भी देखते हैं, ऑप्शन के अंदर हमेशा ऑलमोस्ट सभी जगह आपको जो है ट्वेंटी रुपीज पर ऑर्डर का यहाँ पे सेक्शन देखने को मिल जाता है। वहीं पे अगर मैं करेंसी और कमोडिटीज के अंदर बात करूँ तो वहाँ पे भी अगर आप फ्यूचर करो चाहे ऑप्शन करो, फ्यूचर के अंदर वही है ट्वेंटी रुपीज़ और पॉइंट टेन परसेंट जो भी दोनों में से कम होगा, और ऑप्शन के अंदर वही ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर यहाँ पे आपका लगने वाला है। इसके अलावा गाइस इसके अंदर मेरे को एक और बेकार चीज लगी यार, पेमेंट गेटवे के चार्जेस ले रहे हैं। जी हाँ, यूपीआई के ऊपर तो पेमेंट गेटवे के चार्जेस मोस्टली होते ही नहीं है यहाँ पे, जो भी डीमैट अकाउंट वगैरह सर्विस देते हैं, लेकिन ये स्टिल यहाँ पे यूपीआई के ऊपर पॉइंट फाइव पैसा समथिंग चार्ज ले रहा है और नेट बैंकिंग के ऊपर नौ रुपये के समथिंग ले रहा है, जो अदर जो लीडिंग डिस्काउंटेड ब्रोकर भी यहाँ पे चार्ज करते हैं, लेकिन यार यूपीआई के ऊपर तो गलत बात है। इसके अलावा गाइस इन्होंने यूएस स्टॉक के लिए भाई जो है स्टॉकल के साथ में टाइप कर रखा है, उनका एपीआई वगैरह यूज करते हैं। तो अगर आप यहाँ पे यूएस के स्टॉक्स में भी यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहते हो, इसी ऐप के ऊपर आप कर सकते हो। वहाँ पे आपको जो ब्रोकरेज है, अकाउंट ओपनिंग फीस वगैरह कुछ नहीं लगेगा, एएमसी वही अपना नॉर्मल जो है जो इंडियन डीमैट अकाउंट की वही लगेगी। लेकिन यहाँ पे जो आपका यूएस का अलग से जो अकाउंट खुलेगा उसके ऊपर कोई भी अकाउंट ओपनिंग फीस नहीं है, कोई भी एएमसी फीस नहीं है। लेकिन जो ब्रोकरेज है ना वो फाइव सेंट्स जो है पर शेयर है और ये डॉलर्स के अंदर है, ध्यान रखिएगा। और अगर आप फंड एडिशन भी करवाते हो, यानी पैसा अगर आप आईएनआर से जो है डॉलर के अंदर कन्वर्ट कराते हो, तो वहाँ पे आपको पाँच डॉलर का जो है फर्स्ट टाइम यहाँ पे एडिशनल कॉस्ट देना पड़ सकता है, जो कि अगर मैं बात करूँ आईएनडी मनी या फिर वेस्टेड जैसी ऐप, उसके अंदर ऐसा कोई भी चार्जेस वगैरह जो नॉर्मली नहीं लगता है। इसके अलावा फंड विड्रॉल के ऊपर भी यहाँ पे दस डॉलर का बेसिकली फीस लगने वाला है, जबकि फंड विड्रॉल भी आजकल मोस्टली जितनी भी ऐप्स है आईएनडी मनी वेस्टेड सभी ने यहाँ पे फ्री ऑफ the cost कर रखा है। अब गाइस बात करते हैं हम लोग म्यूचुअल फंड की प्राइसिंग के बारे में। तो देखिए म्यूचुअल फंड के ऊपर वैसे कोई प्राइसिंग नहीं लगती है, लेकिन यहाँ पे आपका डीमैट अकाउंट है, डीमैट का अकाउंट के अंदर ही आपके म्यूचुअल फंड के जो यूनिट्स होंगे वो क्रेडिट होंगे। लेकिन भाई ये लोग ना आपको रेगुलर म्यूचुअल फंड ऑफर करते हैं, ना कि डायरेक्ट म्यूचुअल फंड्स। तो जिन लोगों को नहीं पता, रेगुलर म्यूचुअल फंड के अंदर आपको ऑलमोस्ट एक परसेंट यहाँ पे जो है सालाना कम रिटर्न मिल सकता है, क्योंकि उसके अंदर जो भी कमीशंस वगैरह रहता है एजेंट का, तो यहाँ पे HDFC को भी जाता है। तो वो लोग एज ए ब्रोकरेज हाउस यहाँ पे जो फुल ब्रोकरेज जो हाउस होते हैं वो नॉर्मली यहाँ पे डायरेक्ट म्यूचुअल फंड्स वगैरह ऑफर नहीं करते, उसके अंदर आपको हमेशा रेगुलर मिलेंगे। तो ये एक थोड़ा सा यहाँ पे डिसएडवांटेज जरूर है। इसके अलावा अगर मैं ऐप के यहाँ पे इंटरफेस वगैरह इन सभी की अगर मैं बात करूँ तो जैसे बताया कि ये स्टॉक्स, ईटीएफ, म्यूचुअल फंड और यूएस स्टॉक तीनों चीजों के अंदर बेसिकली यहाँ पे डील करते हैं, यानी इन्वेस्टिंग भी हो गई, ट्रेडिंग भी हो गई, म्यूचुअल फंड भी हो गया, और बाहर के मार्केट के अंदर यानी कि यूएस के मार्केट के अंदर भी आप इन्वेस्ट वगैरह कर सकते हो। इंटरफेस दिखाना चाहो तो इस टाइप का कुछ ना इंटरफेस दिखेगा आपको। ऊपर स्क्रीन के सामने निफ्टी फिफ्टी हो गया, उसका आपको बेसिकली जो इंडाइसेस वगैरह देखने को मिल जाएंगे। आपके जो टोटल आपका पोर्टफोलियो होगा वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। नीचे आपको अपने वॉलेट का बैलेंस देखने को मिल जाएगा। नीचे जाएंगे आपको मार्केट के मूवर्स हो गया, गेनर्स हो गया, लूजर्स, जो कि नॉर्मली आजकल सभी लोग प्रोवाइड करते हैं, और मार्केट की न्यूज़ वगैरह हो गई, और जो भी आईपीओ का सेक्शन होता है वो हो गया। तो नॉर्मली इस टाइप का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाता है। इसके अलावा स्टॉक के अंदर यहाँ पे पूरी कैटेगरी अलग से बना रखी है, ईटीएफ की बना रखी है, IT stocks की, यानी कि जो थीम बेस्ड स्टॉक्स होते हैं उनकी पूरी कैटेगरी अलग बना रखी है। किसी भी स्टॉक्स को आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो, एफएनओ से रिलेटेड यहाँ पे चीजें चीजें आप जो है बेसिकली यहाँ पे सर्च कर सकते हो। आपने कैसे अगर मैं स्टॉक की यहाँ पे जो है डिटेल इन्फॉर्मेशन की बात बात करूँ तो जैसे स्क्रीन के सामने आप देख सकते हो आपको चार्ट वगैरह जो है देखने को मिल जाएगा, कितने लोग देख रहे हैं ये भी ये चीज बताता है, प्लस उसके फ्यूचर एंड ऑप्शन वगैरह सारी चेन्स वगैरह आपको यहाँ पे स्क्रीन के सामने ही दिखाई देती है। इसके अलावा इस मार्केट के अंदर डेप्थ क्या चल रही है, 52 वीक लो क्या है, हाई क्या है, एवरेज ट्रेडेड प्राइस हो गया, लास्ट ट्रेडेड प्राइस हो गया, तो ये सारी चीजें और similar kind of the stock के साथ में कंपैरिजन बेसिकली आपको यहाँ पे जो है दिखाई देता है। ज्यादा डिटेल के अंदर ये आपको नहीं बताएगा, लेकिन अच्छी बात यह कि यहाँ पे आप एसआईपी भी कर सकते हो और जीटीडी ऑर्डर भी लगा सकते हो, और आपको नॉर्मली लिमिट ऑर्डर और मार्केट ऑर्डर वगैरह तो देखने को मिल ही जाता है, और स्टॉप लॉस वगैरह इन सभी सारे जो नॉर्मल फीचर होते हैं वो भी यहाँ पे आपको प्रोवाइड किए गए हैं। सो गाइस स्क्रीन के सामने आप देख सकते हो यहाँ पे आपको सिंपली इंट्राडे, डिलीवरी और एमटीएफ का भी ऑप्शन मिल जाता है। एमटीएफ के अंदर ध्यान रखना आपको ट्वेल्व परसेंट का इंटरेस्ट यहाँ पे पे करना पड़ सकता है, और इंट्राडे और डिलीवरी जैसे हम लोग नॉर्मल अदर स्टॉक ब्रोकर के साथ में ऑर्डर प्लेस करते हैं वैसे यहाँ पे सेम काइंड ऑफ दी चीज़ है। और यहाँ पे आपका जो भी फंड बैलेंस होगा उसके साथ में आप यहाँ पे ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। और यहाँ पे आपको एक कैलकुलेटर भी दे देगा कि कितनी ब्रोकरेज वगैरह आप जो ऑर्डर प्लेस करने वाले हो उसके ऊपर कितनी ब्रोकरेज वगैरह लगने वाली है। उसके बाद में इस पोजीशन में आपको सिंपली पोजीशन बता देगा। ये देखा है कि मैंने अभी ज्यादा यहाँ पे लैग वगैरह नहीं मार रहा है, लेकिन एक नया ऐप है तो इसके अंदर काफी सारी चीजें हमें यहाँ पे जो है देखने को फ्यूचर के अंदर मिल सकती है। अभी इसके अंदर ज्यादा अपडेट्स वगैरह आपको देखने को नहीं मिलने वाले। इसके अलावा इस ऑर्डर सेक्शन के अंदर आपको नॉर्मल जीटीटी, एसआईपी और आपने जो भी कार्ड के अंदर ऐड कर रखा है वो चीजें आपको देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पे अलग से ही सेक्शन है इंडियन स्टॉक्स का, यूएस स्टॉक का और म्यूचुअल फंड्स वगैरह का। गाइस अगर मैं ओवरऑल यार यहाँ पे बात करूँ तो एक ठीक ठाक सी यहाँ पे ऐप है, लेकिन अगर मैं प्राइसिंग या ब्रोकरेज वगैरह की बात करता हूँ कोई भी लीडिंग डिस्काउंटेड ब्रोकर के साथ में, तो अभी भी ये इतना ज़्यादा कॉम्पीट वगैरह नहीं कर पा रहा है। लेकिन हाँ डेफिनेटली जिसको भी यहाँ पे HDFC bank के ऊपर भरोसा है वो चाहता है कि लॉन्ग टर्म के लिए मैं एक अच्छे खासे जो है हमारे इंडिया के सबसे बड़े बैंक के ऊपर भरोसा करूँ, HDFC security के ऊपर भरोसा करूँ, तो डेफिनेटली वो HDFC sky के साथ में यहाँ पे जा सकता है। Guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.